Hi friends, भाई आज we have a very very great news to share. Actually we should be thankful to ICAI. भाई मैं ICAI का हाथ जोड़ के शुक्रिया करना चाहता हूं because ICAI ने एक ट्रिमेंडस न्यूज शेयर करी हमारे साथ आज। जितने भी स्टूडेंट्स ऑप्ट आउट स्कीम में जा रहे थे, जितने भी स्टूडेंट्स किसी भी वजह से because of fear of Covid अगर वो नवंबर में एग्जाम नहीं दे पा रहे थे, बेटा उनको डरने की अब कोई जरूरत नहीं है। आपने कोई भी चीज अपने दिमाग में नहीं लगानी, टेंशन नहीं लेनी दोस्तों। Why? Because there is a great news to be shared today by ICAI, that is opt out scheme के जितने भी स्टूडेंट्स होंगे वो 21 जनवरी को भी एग्जाम दे सकेंगे in the same mode. Suppose कर लीजिए because of Covid अगर आप अभी एग्जाम नहीं दे पाते नवंबर में दोस्तों, तो याद रखिएगा आप अपने एग्जाम ऑप्ट आउट करके 21 जनवरी को कर सकते हैं। देखिए मेजॉरिटी स्टूडेंट्स ICAI को क्रिटिसाइज करते हैं, मैं देखता हूं कई सारे चैनल्स, कई सारे टीचर्स ICAI को क्रिटिसाइज करते हैं, but I should say hats off to ICAI to because they are managing exams in this difficult era, in this difficult time period. कहने और करने में दोस्तों बहुत फर्क होता है और मैं ICAI के लिए भाई यहां पर ताली बजाना चाहूंगा कि उन्होंने जो कहा वो करके दिखाया। नवंबर में एग्जाम लिए, बेशक थोड़ा सा डिले हुआ, बट आप खुद सारे समझ सकते हैं कि ऑल ओवर इंडिया लेवल पे लाखों स्टूडेंट्स के एग्जाम कराना it's not so easy, it's not so easy. Even then ICAI is managing, it's a great task they are doing up भाई। सो बच्चे बेटा हम इस चीज को पॉजिटिव लेके सोचें, हम इस चीज को नेगेटिव ना लें। मेजॉरिटी स्टूडेंट्स मुझे कॉल कर रहे हैं, सर हम थोड़ा सा डीमोरलाइज्ड हो गए हैं, एग्जाम पोस्टपोन हो रहे हैं, हम वहां पर हमारे को पढ़ने का टाइम एक्सटेंड हो रहा है। दोस्तों ये सब बातें इस टाइम पे सोचने का नहीं है। सपोज कर लीजिए आप में से कोई इंटर के स्टूडेंट्स हैं जो कहते हैं सर हम ग्रुप वन अभी करना चाहते हैं, ग्रुप टू बेटा ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपके both groups within the gap of two months हो जाएंगे। तो आपको ICAI का शुक्रिया बोलना चाहिए बेटा, क्योंकि आप लोग वहां पर सारे के सारे मैं देखता हूं भाई काफी सारे लोग सिर्फ क्रिटिसाइज कर रहे हैं। क्रिटिसिज्म का वक्त नहीं है दोस्तों ये। We should always stay positive in life, we should always stay positive in life, याद रखिएगा भाई। तो जो लोग अभी इस टाइम पे बोल रहे हैं भाई, तो आपके लिए ICAI का करारा जवाब है। जो ICAI के अगेंस्ट बोलते हैं उनके लिए भाई ऑप्ट आउट स्कीम आ चुकी है ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को। मैं आप लोगों को अभी एक नोटिस जो ICAI ने शेयर करा है मैं आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूं दोस्तों। तो आप देखेंगे बच्चा वो नोटिस आपके सामने है इस टाइम पे।
अब देखिए बच्चा, आईसीएआई ने आज के दिन 19 नवंबर को, आज ही मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं और 19 नवंबर को आईसीएआई का ये नोटिस आया है, अनाउंसमेंट आई है कि भाई जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो वहां पर किसी वजह से नवंबर में एग्जाम नहीं दे सकते हैं वो ऑप्ट आउट स्कीम में जाकर 21 जैन को एग्जाम दे सकते हैं with the same schedule and the same cities. और क्या चाहती हो यार आप? इंटर वालों के लिए बहुत बढ़िया न्यूज है, जो बच्चे बोथ ग्रुप की तैयारी कर रहे थे, बहुत शानदार न्यूज है। फाउंडेशन वाले मेरी सलाह माने नवंबर में अटेम्प्ट दें, डेफिनेटली बच्चा आप नवंबर में अटेम्प्ट दें। हाँ, अगर किसी वजह से बिकॉज ऑफ योर सिकनेस और इलनेस और any sort of family issues आप एग्जाम नहीं दे पाते तो आपका सिर्फ 2 मंथ्स के गैप में आप नेक्स्ट एग्जाम दे सकते हैं। And I am very sure कि आईसीएआई नोटिफिकेशन लेकर आएगा कि जो बच्चा जनवरी में एग्जाम दे रहा है और जो बच्चा नवंबर में एग्जाम दे रहा है उसका आगे जो अगला अटेम्प्ट होगा उसका टाइम लिमिट भी इतना वेस्ट नहीं होगा। So I am very sure about it. तो बच्चा अपने इंस्टीट्यूट पे, अपने भगवान, अपने मंदिर पे भरोसा रखिए। मैंने स्टार्टिंग में कहा था दोस्तों आईसीएआई हमारा मंदिर है, सो उस पे भरोसा रखिए, उस पे ट्रस्ट रखिए, उस पे फेथ रखिए और डेफिनेटली वो कुछ ना कुछ सोचेंगे स्टूडेंट्स के लिए। So this is a tremendous news for all the students, guys. Hats off to ICAI once again I'm saying. And बच्चे बेटा पॉजिटिव होके पूरे अपने जोर शोर से एग्जाम की तैयारी में लग जाएं। अगर आप CA इंटर या CA फाइनल स्टूडेंट्स हैं, अगर आप दो ग्रुप करना चाहते हैं, एक ग्रुप अभी करके एक ग्रुप आप बड़े आराम से ऑप्ट आउट करके जनवरी में एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप फाउंडेशन स्टूडेंट हैं, किसी वजह से आप नवंबर का एग्जाम नहीं दे पा रहे हैं दोस्तों, आपके लिए जनवरी ओपन है। You still have 2 months to prepare. आप बड़े आराम से 2 महीने की तैयारी करके और अच्छे से अपने एग्जाम दे सकते हैं। So guys, I again once again भाई, I again once again say to all that without wasting any time, सिर्फ और सिर्फ अपना एग्जाम पे फोकस करिए और किसी फालतू बात पे ध्यान मत दीजिए। अगर आपको CA बनना है, CA is not everybody's cup of tea guys, याद रखिएगा। मैं अपने क्लास में बच्चों को भी बोलता हूं, being a chartered accountant is not everybody's cup of tea. You have to be special to become a chartered accountant. So you are a special person, you are different from the lot. See, it is very easy to become followers, but it's very difficult to become a leader. So we have to be leader. You are a leader of the country financial system. So if you want to become a leader, guys, याद रखिएगा, you have to, you have to work hard to achieve that leadership.
So CA, again I'm telling you, but it's not everyone's cup of tea. So you are special, you are different from the lot, right? So guys, all the best for the exams, all the best. God bless you. Work hard, work hard and work hard. That should be the mantra. With all SDH, I told you those SDH, sincerity, dedication and hard work. I'll cut the video short because बच्चों के exams हैं, मैं ज़्यादा वीडियो बड़ा नहीं करूंगा. All the best guys. God bless you guys. God bless you. All the best. Thank you guys.